मोदी सरकार में जमकर हो रही EVM की चोरी, चुनाव आयोग ने तीन अधिकारियों को किया निलंबित। क्या EVM चोरी करके बार बार बीजेपी जीत रही है चुनाव? लोगों में दिखा भारी गुस्सा और तनाव। दोस्तों, जब से भाजपा सरकार आई है तब से लगातार कहीं ना कहीं EVM पर सवाल उठ रहे हैं। कई EVM के विरोध में लोग प्रदर्शन कर रहे हैं तो कई लोगों का ये कहना है कि सरकार EVM में धांधली करती है। और दोस्तों, इन सब के बीच महाराष्ट्र के पुणे जिले में राजस्व अधिकारी के कार्यालय से इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी कि EVM की चोरी हुई नियंत्रण यूनिट को पुलिस ने बरामद कर लिया है। वहीं इस मामले में दो लोगों को गिरफ्तार भी किया गया। इस डेमो EVM की चोरी की सूचना पर चुनाव आयोग ने जिस तेजी से प्रक्रिया दी, उसने फिर से EVM को लेकर उठ रहे सवालों को और मजबूत कर दिया है। दरअसल आयोग ने इन मशीनों को हैक प्रूफ बताते हुए बार-बार दावा किया है कि इनमें गड़बड़ी नहीं की जा सकती है, लेकिन आयोग ने इसकी डिजाइन और सोर्स कोड को गोपनीय रखा है। तो दूसरी तरफ एक वरिष्ठ नौकरशाह ने चुनाव आयोग को सार्वजनिक पत्र लिखकर इस मशीन को बनाने वाली कंपनी में भाजपा के तीन कार्यकर्ताओं के निदेशक होने पर सवाल उठाए थे। पुलिस के मुताबिक ये एक डेमो EVM थी, लेकिन चोरी की घटना ने लोकसभा चुनाव से पहले वोटिंग मशीनों की सुरक्षा को लेकर चिंताएं और ज्यादा बढ़ा दी है। जबकि अधिकारियों ने इस बात पर जोर दिया है कि EVM प्रशिक्षण और जागरूकता उद्देश्यों के लिए थी। राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी श्रीकांत देशपांडे ने कहा कि ये एक गंभीर मामला है और चुनाव आयोग ने इस पर कड़ा संज्ञान लिया है। वहीं आपको बता दें कि गिरफ्तार किए गए दो संदिग्धों शिवाजी बंदगर और अजिंक्य सालुंके ने अपराध कबूल कर लिया है। सीसीटीवी फुटेज में पाए गए तीसरे संदिग्ध को अभी तक पकड़ा नहीं जा सका। फिलहाल इस मामले में पुलिस का कहना है कि तीन लोग पुराना वाड़ा समझकर कार्यालय में दाखिल हुए और ब्रीफकेस समझकर EVM चुरा ले गए। न जाने इसके साथ क्या किया जाए, उन्होंने इसे फेंक दिया। EVM बंदगर के एक खेत के शेड से सही सलामत पाई गई। वहीं दोनों को अदालत में पेश भी किया गया, जहां से उन्हें बारह जनवरी तक रिमांड पर लेने का आदेश दिया गया। बंदगर एक अपराधी है जिस पर हत्या के प्रयास, छेड़छाड़ और दंगे के कई मामले दर्ज बताए जा रहे हैं। वहीं दोस्तों, आपको बता दें कि इसके बाद भी चोरी के बाद से EVM के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं हुई है, ये स्पष्ट नहीं पाया गया है। तो दूसरी तरफ चुनाव आयोग ने उस कार्यालय की जिम्मेदारी संभालने वाले अधिकारियों को भी निलंबित करने की अनुशंसा कर दी है। आयोग की इस तेजी से दरअसल EVM की निष्पक्षता पर फिर से सवाल उठ रहे हैं। अभी हाल ही में कई लोगों ने इस किस्म के डेमो EVM के जरिए ये दिखाया कि इसमें कैसे गड़बड़ी की जा सकती है। फिलहाल दोस्तों, बार बार हो रही ऐसी गड़बड़ी को लेकर आपका क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर बताएं। और लोग जिस तरह से भाजपा सरकार में EVM मशीन में हो रही गड़बड़ी पर सवाल उठाते आ रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं, इसको लेकर आपका क्या कहना है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करिए और आपके अपने चैनल KABEER NEWS को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। नमस्कार।